Hi everyone, this is Anam. Welcome to PhD Jobs and Admission. So आज का हमारा सेवेंथ लेक्चर होगा Research Methodology for your upcoming Doctor Ram Manohar Lohia Awadh University जो कि अयोध्या में सिचुएटेड है for your PhD entrance examination. So आज हम नेक्स्ट टाइप ऑफ रिसर्च पर स्टडी करेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सॉल्व करेंगे जो कि आपकी जो टाइप ऑफ रिसर्च है वो है explanatory and descriptive research. Important topic है, एग्जाम में इस टॉपिक से टू टू थ्री क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं और इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए लीजिएगा, जिससे कि आपके explanatory and descriptive research related doubts clear हो जाएंगे। और उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि आपकी प्रिपरेशंस के लिए हमने रिसर्च मेथोडोलॉजी का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है। मैं आपको बता दूं कि आपके पेपर में जो थर्टी परसेंट जो आपका एक पार्ट होता है पेपर का, पार्ट वन आपका थर्टी परसेंट रिसर्च मेथोडोलॉजी पर बेस्ड होता है और उसी की प्रिपरेशंस के लिए हमने आपके लिए कंप्लीट कोर्स लेकर आए हैं, जिसमें हम आपको video lectures, notes, mock test और कुछ प्रैक्टिस MCQs PDF provide करते हैं, जिसकी हेल्प से आप आपके पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को ईजिली क्रैक कर पाते हो। सो याद रखिएगा, कई स्टूडेंट्स का हमें फीडबैक आता है कि हमारे इसी कंटेंट को फॉलो कर कर वो अपने पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक कर पाते हैं। और मैं आपको बता दूं, कई क्वेश्चंस जो पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं पेपर में, वो हमारे इसी कंटेंट से कई स्टूडेंट्स को पूछे गए हैं। हमारे पास स्टूडेंट्स का फीडबैक भी है। अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हो तो हम आपको हमारे स्टूडेंट्स का फीडबैक भी दिखाएंगे। सो याद रखिएगा, हमारे इस कंटेंट को परचेस करने के लिए स्क्रीन पर आपको जो नंबर नज़र आ रहा है उस पर आपको हमें व्हाट्सअप के थ्रू ही कॉन्टैक्ट करना है, नॉर्मल कॉल्स नंबर पर नहीं लगेगा। और हमने हमारे ऐप के लिंक कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी, जिससे कि आप वन क्लिक में ही सारे स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर पाते हो। So that's it and let's begin with the video. हमने आपकी प्रिपरेशंस के लिए रिसर्च मेथोडोलॉजी का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है, जिसमें हम आपको full syllabus video lectures, notes, ten full syllabus mock test, thousand plus practice MCQs PDF provide करेंगे in both language, Hindi as well as in English. So हमारे इस रिसर्च मेथोडोलॉजी के कोर्स को हमने हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर और जो एक्चुअल पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे क्वेश्चंस, वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने हमारे इस रिसर्च मेथोडोलॉजी के कोर्स में और इस रिसर्च मेथोडोलॉजी के कंटेंट में कवर करा है। सो वीडियो लेक्चर्स में हमने जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, जो आपके सिलेबस में सारे पॉइंट्स हैं, उनको डिटेल में एक्सप्लेन करा है। उसी के साथ साथ नोट्स, नोट्स में जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट कर कर बताया है। और मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट से क्या होता है, आपकी प्रैक्टिस होती है और आपको पता चलता है कि आपकी कितनी प्रिपरेशंस हुई है और कितनी और आपको प्रिपरेशन और कितनी और आपको प्रिपरेशन चाहिए। उसी के साथ साथ Thousand plus practice MCQs PDF में हमने जो Research Methodology के एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं और हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पे वो सारे क्वेश्चंस हमने हमारे इस thousand plus practice MCQs PDF में कवर करे हैं। सो याद रखिएगा, बहुत से स्टूडेंट्स हमें पूछते हैं कि मैम नेट पे तो सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है, तो हम ये मटेरियल क्यों लें? तो मैं आपको बता दूँ, नेट पे बहुत सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, हर जगह से जाओगे हर वेबसाइट पर अलग-अलग इन्फॉर्मेशन है, लेकिन आपको ये नहीं पता होता है कि क्या इम्पोर्टेंट है, आपको क्या पढ़ना चाहिए, कौन से क्वेश्चंस आने के ज़्यादातर चांसेस होते हैं। सो हम आपको हमारे इस कोर्स में ये सारा डिटेल में बताएंगे और हमारा जो Research Methodology का कंटेंट है ये काफ़ी प्रिसाइज है, जिससे कि आप कम से कम स्टडी कर कर आपके बी बी ए यू यूनिवर्सिटी के PhD entrance examination को क्रैक कर सकते हो। सो याद रखिएगा, हमारे इस कोर्स को परचेज करने के लिए आपको दिए गए स्क्रीन पे जो नंबर है उस पर हमें WhatsApp के थ्रू ही आपको कांटेक्ट करना है। याद रखिए, नॉर्मल कॉल इस नंबर पर नहीं लगेगा। और आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो जो कि है ग्लोबल ऑनलाइन ऐप। आप इस ऐप को प्ले स्टोर से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो जो कि फ्रीली अवेलेबल है। और इस ऐप को डाउनलोड करने के लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है, आप डायरेक्टली वहां से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हो, जिसमें कि आपको वन क्लिक में ही सारा स्टडी मटेरियल देखने मिल जाएगा। So let's begin with the video. So
First question, which research is conducted in which information is collected without changing the environment? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कौन सी रिसर्च हम कंडक्ट करते हैं जिसमें हम इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं without changing its framework, its nature और you can say its environment. ऐसी कौन सी रिसर्च होती है हमें ये फाइंड आउट करना है। सो, हम वन बाय वन पहले ऑप्शंस देखते हैं। Option A applied research. Applied research में क्या करते हैं हम, जैसे आपको पता ही होगा अप्लाइड रिसर्च में नेम में ये मिलेंगे कि कोई भी हमारे पास अगर थियोरी होती है उसको हम अप्लाई कर कर किसी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं और या और you can say कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। अप्लाइड रिसर्च में अपना ही कोई इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हो और ना ही उस इंफॉर्मेशन को एज it is describe करते हो, उस इंफॉर्मेशन को विदाउट चेंजिंग इट्स एनवायरनमेंट आप उसको डिस्क्राइब करते हो। बल्कि अप्लाइड रिसर्च में आप कोई प्रैक्टिकल प्रॉब्लम और you can say कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। That's why पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C fundamental research. Fundamental research क्या होती है? फंडामेंटल रिसर्च में रिसर्चर का एम ही होता है कि कोई new theories, new concept, new ideas develop करे, क्योंकि रिसर्चर को अपनी क्यूरियोसिटी को फुलफिल करना होता है, उनको जानना होता है कोई फेनोमेना के बारे में, उनको अपनी नॉलेज को इंक्रीज करना होता है, इसलिए रिसर्चर फंडामेंटल रिसर्च परफॉर्म करते हैं। फंडामेंटल रिसर्च में रिसर्चर एज it is कोई फेनोमेना को और जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं उसको एज it is बताते नहीं है। That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा।
Then option B descriptive research. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, बिकॉज डिस्क्रिप्टिव रिसर्च ऐसे रिसर्च होती है जिसमें आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हो और उस इंफॉर्मेशन को एज इट इज डिस्क्राइब करते हो। यहाँ पर आप कुछ मैनिपुलेट नहीं कर सकते, मतलब कोई चेंजेस नहीं करते हो अपने आ, अपने हिसाब से, अपने कन्वीनियंस के हिसाब से आप उस इंफॉर्मेशन में कुछ ऊपर नीचे नहीं कर सकते हो, कुछ एक्स्ट्रा ऐड नहीं कर सकते हो। आपको जो इन्फॉर्मेशन मिली आपको एज इट इज डिस्क्राइब करना होता है डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में। अब हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं तो आपको क्लियरली और समझ में आ जाएगा। जैसे मान लो मुझे इंडियन लोगों के फेशियल फीचर्स जानने हैं। फेशियल फीचर्स कैसे जानेंगे रिसर्चर? ये देखेंगे कि उनकी आईज कैसी होती है, उनके आईज का कलर कैसा होता है, उनके हेयर्स कैसे होते हैं जनरली, उनके हेयर के कलर्स कैसे होते हैं और उनका फेस का टेक्सचर कैसा होगा, उनके फेस का शेप कैसा होगा। सो ये सारे फेशियल एक्सप्रेशन रिसर्चर इंडियन लोगों के देखेंगे और जो डेटा मिलेगा उससे डेटा को एज इट इज डिस्क्राइब करेंगे, उसमें रिसर्चर कोई चेंजेस नहीं कर सकते। सो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च आपकी क्या होती है, जिसमें आप डेटा कलेक्ट करते हो, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हो और उस इंफॉर्मेशन को आपको एज इट इज डिस्क्राइब करना होता है। आप वहां पर कोई चेंजेस और कुछ मैनिपुलेट नहीं कर सकते हो। So this is the definition of descriptive research. So यहाँ पर आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। Next, descriptive research has the following characteristics except. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च के कैरेक्टरिस्टिक्स हमें किस ऑप्शन में गिवन नहीं है। सो, हम वन बाय वन ऑप्शंस देखते हैं। Option A, it is structured. So यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। डिस्क्रिप्टिव रिसर्च जो होती है आपकी वो स्ट्रक्चर्ड होती है। स्ट्रक्चर्ड का क्या मतलब है कि आप पहले से ही डिसाइड कर लेते हो कि मैं ये ये करने वाला हूँ अपनी रिसर्च में। आप पहले से ही सारे स्टेप्स कंफर्म कर लेते हो कि डिसाइड कर लेते हो मैं ये ये करूंगा। सो, उसको हम कहते हैं स्ट्रक्चर्ड। अब जैसे डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का एम ही होता है कि कोई फेनोमेना है कोई या फिर कोई टॉपिक है उसको आपको एज इट इज डिस्क्राइब करना होता है। अब कैसे, मान लीजिए एक पर्टिकुलर टॉपिक पे तीन रिसर्च की गई है, तो आपने क्या किया, उन तीन रिसर्च को एनालाइज किया और उन तीन रिसर्च को एनालाइज कर कर आपने उन रिसर्च को और वो रिसर्च का जो भी टॉपिक था उसको आपने एज इट इज डिस्क्राइब कर दिया। तो यहाँ पर आप स्ट्रक्चर फॉलो कर रहे हो। आप क्या कर रहे हो, बस उस तीन रिसर्च को आप पढ़ोगे, देखोगे, ऑब्जर्व करोगे, एनालाइज करोगे और उसको एज इट इज फिर से डिस्क्राइब कर दोगे। जो इन्फॉर्मेशन थी उसको एज इट इज आपको बताना है, तो उसको हम कहते हैं, वो हो जाएगी आपकी descriptive research. So descriptive research जो होती है आपकी वो स्ट्रक्चर्ड होती है क्योंकि आपको पहले से ही आप प्लान कर लेते हो। देन यहाँ पर आपको ऑप्शन बी गिवन है, it is quantitative in nature.
तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट हो जाएगा। सो ये कॉमन सी बात है कि अगर आपकी जो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च है वो स्ट्रक्चर्ड है, सो वैसे ही जैसे मैंने कल के लेक्चर में आपको बताया था कि क्वांटिटेटिव रिसर्च जो होती है वो भी आपकी स्ट्रक्चर्ड होती है, इसलिए ये दोनों में लिंक है। तो आपको इस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करना है। आपको किसी एक ऑप्शन के बारे में पता होता है तो आप उसको मैनिपुलेट करके आप उसको कुछ अपना दिमाग लगाकर आप दूसरे ऑप्शन को भी करेक्ट कर सकते हो। तो उसी तरीके से आपका जो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च होता है वो क्वांटिटेटिव नेचर का होता है, क्योंकि क्वांटिटेटिव रिसर्च जो होती है आपकी वो भी स्ट्रक्चर्ड होती है। अब डिस्क्रिप्टिव रिसर्च आपकी क्वांटिटेटिव नेचर की कैसे होंगी? अब मान लीजिए कि आपको इंडिया की पॉपुलेशन देखना है, इंडिया की पॉपुलेशन क्या थी 2020 में। अब मान लो इंडिया की पॉपुलेशन 2020 में 100 करोड़ थी। तो आपने क्या किया, आपको जो यहाँ पर डेटा मिल रहा है it is in the form of numbers, और इंडिया की पॉपुलेशन 2020 में 100 करोड़ ही थी, इसीलिए आपने एज इट इज लिखा। ऐसा नहीं कि इंडिया की पॉपुलेशन 2020 में 90 करोड़ थी और आपने 100 करोड़ लिख लिया, नहीं, इंडिया की पॉपुलेशन 2020 में 100 करोड़ थी और आपने 100 करोड़ लिखा, एज इट इज आपने डेटा बताया, एज इट इज आपने इन्फॉर्मेशन लिखा, और आपको जो इन्फॉर्मेशन मिल रही थी is in the form of numbers. That's why जो आपकी डिस्क्रिप्टिव रिसर्च होती है वो क्वांटिटेटिव नेचर की होती है। बट इस क्वेश्चन में हमें क्या बताया गया है कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च के कैरेक्टरिस्टिक्स हमें किस ऑप्शन में गिवन नहीं है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए और बी दोनों भी इनकरेक्ट हो जाएगा। सो हियर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C, discovers ideas and thoughts. ये आपकी डिस्क्रिप्टिव रिसर्च की कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं होंगी, बल्कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आप कोई आइडियाज और थॉट्स को डिस्कवर नहीं करते हो, आप कोई न्यू चीज डिस्कवर नहीं करते हो, जो भी चीज आपके पास प्रेजेंट रहती है उसको एज इट इज आपको डिस्क्राइब करना होता है। तो ये जो आपका ऑप्शन सी में जो आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है कि आप कोई आइडियाज और थॉट्स को डिस्कवर करते हो, ये तो आप फंडामेंटल रिसर्च में करते हो, ना कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C, discovers ideas and thoughts. Next, dash research is responsible for findings the why of the events of phenomena. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि ऐसी कौन सी रिसर्च होती है जो वाई टाइप ऑफ क्वेश्चंस को आंसर करती है। सो वन बाय वन हम ऑप्शंस देखते हैं। पहले हम ऑप्शन सी देखेंगे, हिस्टोरिकल रिसर्च। हिस्टोरिकल रिसर्च क्या होती है, जिसमें रिसर्चर किसी पास्ट इवेंट्स के बारे में स्टडी करते हैं और ये देखते हैं उसका कुछ एप्लीकेशन है या नहीं प्रेजेंट में, और उसको प्रेजेंट में अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। तो हिस्टोरिकल रिसर्च में जो पास्ट इवेंट्स रहता है उसी को बस स्टडी करते हैं, इसमें वाई टाइप ऑफ क्वेश्चन का आंसर नहीं करते हैं रिसर्चर। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option A, descriptive research. Descriptive research कौन सी रिसर्च होती है जिसमें रिसर्चर एज इट इज किसी फेनोमेना को डिस्क्राइब करते हैं। पहले से ही रिसर्चर के पास इंफॉर्मेशन प्रेजेंट रहती है, बस उस इंफॉर्मेशन को एनालाइज कर कर एज इट इज उसको डिस्क्राइब कर देते हैं। अब रिमेंबर, हमको ये देखना है कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में researcher why type of questions का आंसर करते हैं या नहीं। सो रिमेंबर, डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में रिसर्चर what when, how और वेयर, ये सारे टाइप ऑफ क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। जैसे समझ लो रिसर्चर को ऐसा ऐसा क्वेश्चन है, व्हाट से ऐसा हो सकता है कि what causes the cancer, when, when should I speak, how, how can I get PhD in IGNOU university. So ये सारे डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में रिसर्चर इन सारे टाइप ऑफ क्वेश्चंस को आंसर करते हैं और डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में researcher why type of question का आंसर नहीं करते, ये आपको याद रखना है। बल्कि एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में researcher why type of questions को आंसर करते हैं। अब एक्सप्लेनेटरी रिसर्च क्या होती है? एक्सप्लेनेटरी रिसर्च पहले से ही एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में इंफॉर्मेशन प्रेजेंट रहती है, रिसर्चर उस इंफॉर्मेशन को एज इट इज एक्सप्लेन करते हैं और वाई टाइप ऑफ क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। अब जैसे रिसर्चर को यहाँ पर देखना है why human why human body needs oxygen to live, why plant needs water to grow. So researcher explanatory research में वाई टाइप ऑफ क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा और this is the definition of explanatory research. यहाँ पर आपका ऑप्शन भी करेक्ट है, explanatory research. Next, descriptive research is, इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च क्या होती है। सो, जैसे कि हम अभी तक देखते आए हैं डिस्क्रिप्टिव रिसर्च वो रिसर्च होती है जिसमें रिसर्चर के पास already information, already data available होता है, बस उस डेटा को रिसर्चर को एनालाइज कर कर उस टॉपिक को, उस इंफॉर्मेशन को एज इट इज डिस्क्राइब करना होता है। अब मान लो एक टॉपिक है और एक फेनोमेना है, जैसे कि यहाँ पर टॉपिक है cancer disease. Okay, so cancer disease पर मान लो पहले छह रिसर्च हो गई होंगी, छह रिसर्चर ने कैंसर डिसीज पर रिसर्च किया है और उन छह रिसर्च को रिसर्चर क्या करेंगे, एनालाइज करेंगे उन छह रिसर्च को और उस टॉपिक को डिस्क्राइब कर देंगे रिसर्चर। तो यहाँ पर रिसर्चर ने क्या किया, पहले उस टॉपिक को एनालाइज किया जिसमें ऑलरेडी इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी, इस पर छह रिसर्च पहले हो गई थी, इस छह रिसर्च को रिसर्चर ने एनालाइज किया, अंडरस्टैंड किया और उसको एज इट इज डिस्क्राइब कर दिया। सो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आप कह सकते हो आपके पास जो भी इंफॉर्मेशन रहती है पास्ट के पास्ट इंफॉर्मेशन का यूज कर कर आप उस पर्टिकुलर फेनोमेना को और उस इवेंट्स को डिस्क्राइब करते हो। सो, हम वन बाय वन ऑप्शंस देखते हैं। हम एक्सपोज फैक्टो, एक्सपोज फैक्टो वो रिसर्च होती है जो आप पहले ही आपके पास इंफॉर्मेशन प्रेजेंट होती है, आप कोई हैपन कुछ इंसिडेंट होने के बाद आप उस पर रिसर्च करते हो। So ex post facto research it is related with descriptive research, that's why पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Then option B retrospective. Retrospective क्या होती है, जैसे आपने सुना होगा रेट्रो फिल्म्स, जो पुरानी फिल्म्स होती है, सो, जैसे डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में हम भी क्या करते हैं, पुरानी इंफॉर्मेशन यूज करते हैं, कुछ ओल्ड इंफॉर्मेशन हमारे पास रहती है उसको एनालाइज करते हैं रिसर्चर और उस टॉपिक को डिस्क्राइब करते हैं। सो, यहाँ पर रेट्रोस्पेक्टिव ये भी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देन ऑप्शन सी फ्लेक्सिबल, तो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च फ्लेक्सिबल नहीं होती है, आपको याद रखना है, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आप कुछ स्ट्रक्चर फॉलो करते हैं, आपको रूल फॉलो करना होता है, आप किसी भी तरीके से आप, अ, डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में इंफॉर्मेशन नहीं फाइंड आउट कर सकते हो, क्योंकि आपको वही एक रूल फॉलो करना होता है। जैसे आपने यहाँ पर आपका जो टॉपिक था, इस पर, इस टॉपिक पर जो भी इंफॉर्मेशन प्रेजेंट थी, जैसे सिक्स रिसर्च में जो भी इंफॉर्मेशन होगी, आपको बस उसी को देखना है और उसको देखते हुए उस, अ, डेटा को ऑब्जर्व करते हुए, एनालाइज करते हुए उसको डिस्क्राइब करना होता है। सो, हम ये नहीं कह सकते कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च फ्लेक्सिबल है, तो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च फ्लेक्सिबल नहीं होती है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, both A and B. So descriptive research is ex post facto and as well as retrospective. Next, recognize the following steps of descriptive research in correct sequence. इस क्वेश्चन में हमें डिस्क्रिप्टिव रिसर्च के कुछ स्टेप्स गिवन है और हमें उन स्टेप्स को करेक्ट ऑर्डर में प्लेस करना है। अब हम वन बाय वन स्टेप्स देखते हैं और उसको करेक्ट ऑर्डर में अरेंज करेंगे। सो, यहाँ पर आपके डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का फर्स्ट स्टेप होगा आइडेंटिफिकेशन ऑफ अ प्रॉब्लम। ना कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च बल्कि अगर आप कोई भी रिसर्च कर रहे हो उसका फर्स्ट स्टेप होता है identification of a problem. Then आपने प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर लिया, उसके बाद आपको उस प्रॉब्लम पर बेस्ड हाइपोथेसिस ले डाउन करना होता है और हाइपोथेसिस फॉर्म करना होता है। अब हाइपोथेसिस क्या होता है? हाइपोथेसिस है टेंटेटिव और टेम्पररी स्टेटमेंट होता है जो रिसर्चर अपने रिसर्च के स्टार्टिंग में देते हैं और उस पर रिसर्च परफॉर्म करते हैं और रिजल्ट्स फाइंड आउट करते हैं। सो फर्स्ट स्टेप में रिसर्चर प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करेंगे, देन सेकेंड में हाइपोथेसिस फॉर्म करेंगे, हाइपोथेसिस ले डाउन करेंगे। सो यहाँ पर एफ आपका सेकेंड आ जाएगा, सेकेंड स्टेप हो जाएगी। देन थर्ड स्टेप में आप क्या करोगे, आपने हाइपोथेसिस ले डाउन कर लिया, अब उसके बाद आप डेटा कलेक्ट करोगे। डेटा कलेक्ट करने के बाद आगे प्रोसेस करोगे, डेटा को प्रोसेस करोगे, कुछ मेथड्स के थ्रू डेटा कलेक्ट करोगे। सो यहाँ पर आपका ए जो ऑप्शन है ये थर्ड पर आ जाएगा। देन बी, ए के बाद आपका बी आ जाएगा, क्योंकि अगर आपने मेथड, कोई मेथड अप्लाई कर कर किसी मेथड से डेटा को कलेक्ट कर लिया, डेटा को कलेक्ट करने के बाद आप इंटरप्रिटेशन करोगे, इंटरप्रिटेशन आप उसको एनालाइज करोगे, उसको ऑब्जर्व करोगे डेटा को, एंड देन आप कुछ रिजल्ट फाइंड आउट करोगे। सो बी आपका फोर्थ नंबर पर होगा, फोर्थ स्टेप हो जाएगा आपका। एंड देन उसके बाद आपने रिजल्ट्स फाइंड आउट कर लिया, देन उसके बाद आप कंक्लूजन्स निकालोगे, कंक्लूजन्स ड्रॉ करोगे, सो ये आपका फिफ्थ नंबर पर आ जाएगा। एंड लास्ट आप रिपोर्ट लिखोगे, सो ड्राफ्टिंग द रिपोर्ट ये आपका सिक्स नंबर पर आ जाएगा। सो इस तरीके से आप इस वे में, इस स्टेप्स में आप डिस्क्रिप्टिव रिसर्च परफॉर्म करते हो। सो ये सीक्वेंस आपको ऑप्शन डी में गिवन है, C F A B D and last is E. Next.
A science teacher explaining to his students why plants need sunlight to grow. This example will fall under which type of research? इस क्वेश्चन में आपको एक एग्जाम्पल गिवन है और हमें फाइंड आउट करना है ये एग्जाम्पल किस रिसर्च के अंडर लाई करेगी। अब एग्जाम्पल में आपको ये गिवन है कि एक साइंस टीचर है, वो अपने स्टूडेंट्स को एक्सप्लेन कर रही है कि why plant needs sunlight to grow, कि प्लांट को सनलाइट की जरूरत क्यों होती है ग्रो होने के लिए। सो ये एग्जाम्पल किस टाइप ऑफ रिसर्च का एग्जाम्पल होगा, हमें ये फाइंड आउट करना है। तो वन बाय वन हम ऑप्शंस देखते हैं। Option A applied research. Applied research में तो रिसर्चर किसी स्पेसिफिक और किसी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, ना कि वाई टाइप ऑफ क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। सो यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन गिवन है why plant needs sunlight to grow, so ये क्वेश्चन वाई से स्टार्ट हो रहा है। सो अप्लाइड रिसर्च में रिसर्चर किसी वाई टाइप ऑफ क्वेश्चंस का आंसर नहीं करते, दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन है इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B historical. Historical research में रिसर्चर बस पास्ट इवेंट्स के बारे में स्टडी करते हैं और ये देखते हैं कि इसका कुछ एप्लीकेशन है या नहीं प्रेजेंट में। तो हिस्टोरिकल रिसर्च में रिसर्चर कोई वाई टाइप ऑफ क्वेश्चंस का आंसर नहीं करते। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C explanatory research. So explanatory research में रिसर्चर के पास ऑलरेडी डेटा अवेलेबल होता है, उस डेटा को रिसर्चर एक्सप्लेन करते हैं। सो एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में remember researcher why type of questions का आंसर करते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C explanatory research. This is the example of explanatory research. Next, which one of the following example is not related with descriptive research? इस क्वेश्चन में हमें कुछ एग्जाम्पल्स गिवन है और हमें फाइंड आउट करना है कौन सा ऑप्शन डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का एग्जाम्पल नहीं होगा। अब वन बाय वन हम ऑप्शन देखते हैं। Option A, what is the impact of lockdown on school education? So इस ऑप्शन में ये बता रहा है कि लॉकडाउन का इम्पैक्ट क्या हो रहा है एजुकेशन पर। So what what type of question का हम डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आंसर करते हैं। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, this is the example of descriptive research. Then option B, the amount of time students spend on social media, कि सोशल मीडिया पर स्टूडेंट्स कितना टाइम स्पेंड कर रहे हैं। सो यहाँ पर वर्ड है अमाउंट, अमाउंट है मतलब आप इसको मेजर कर सकते हो, और क्योंकि हमें पता है डिस्क्रिप्टिव रिसर्च क्वांटिटेटिव नेचर की होती है, तो क्वांटिटेटिव रिसर्च में भी हम क्या करते हैं अमाउंट्स, नंबर जिसको हम मेजर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में जो भी डेटा होता है वो नंबर्स के फॉर्म में होता है जिसको हम मेजर कर सके। सो ऑप्शन बी जो कि है अमाउंट पर आपको पूछा है कि कितना टाइम स्टूडेंट्स स्पेंड कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, सो ये भी डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का एग्जाम्पल होगा। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का एग्जाम्पल हो गया। Then option C, where is the post office. So यहाँ पर वेयर क्वेश्चन है, वेयर टाइप ऑफ क्वेश्चन है। So again where type of question का आंसर हम डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में ही करते हैं। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी करेक्ट है।
तो इस क्वेश्चन में हमें ये फाइंड आउट करना है विच इज नॉट रिलेटेड. कौन सा एग्जाम्पल जो है डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का एग्जाम्पल नहीं है, हमें ये फाइंड आउट करना है। बट ऑप्शन ए, बी और सी में डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का एग्जाम्पल हमें गिवन है, दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन ए, बी और सी तीनों भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D, why does hand washing prevent infection. So यहाँ पर वाई, वाई वर्ड आ रहा है। सो रिमेम्बर वाई जब भी वर्ड आता है, वाई क्वेश्चन का आंसर रिसर्चर एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में करते हैं, not in descriptive research. That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, बिकॉज हमें क्वेश्चन में यही फाइंड आउट करना है कि कौन सा ऑप्शन में हमें डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का एग्जाम्पल नहीं गिवन है। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन डी में जो एग्जाम्पल गिवन है ये एक्सप्लेनेटरी रिसर्च का एग्जाम्पल गिवन है, not descriptive research. That's why यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। Next, which research not allows manipulation of variables. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि ऐसी कौन सी रिसर्च होती है जिसमें आप वेरिएबल्स को मैनिपुलेट नहीं कर सकते हो, ना ही वेरिएबल्स को चेंज कर सकते हो। वो कौन सी रिसर्च होती है हमें ये फाइंड आउट करना है। सो वन बाय वन हम ऑप्शन देखते हैं। पहले हम ऑप्शन बी देखेंगे, अप्लाइड रिसर्च। अप्लाइड रिसर्च क्या होती है कि जिसमें आप कोई स्पेसिफिक और कोई प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हो। सो अप्लाइड रिसर्च में आप क्या करते हो, आपने जो भी फंडामेंटल रिसर्च में थ्योरीज बनाई होंगी, जो भी थ्योरी न्यू थ्योरी डेवलप की होंगी, न्यू आइडियाज डेवलप किया होगा, सो वो उस थ्योरी को अप्लाइड रिसर्च में अप्लाई कर कर उस प्रॉब्लम को और कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। सो अप्लाइड और फंडामेंटल रिसर्च में वेरिएबल्स का कोई रोल ही नहीं होता है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी और सी दोनों भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन यहाँ पर आपको ऑप्शन डी गिवन है एक्सपेरिमेंटल। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च क्या होती है जिसमें researcher cause and effect relationship find out करते हैं between independent variable and dependent variable. तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में रिसर्चर इंडिपेंडेंट वेरिएबल का इफेक्ट देखते हैं डिपेंडेंट वेरिएबल पर क्या हो रहा है। और रिमेंबर एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में रिसर्चर इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट करते हैं और चेंज करते हैं, क्योंकि रिसर्चर को इंडिपेंडेंट वेरिएबल का क्या इफेक्ट होगा चेंज करने पर डिपेंडेंट वेरिएबल पर, ये फाइंड आउट करना होता है। तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में रिसर्चर इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट करते हैं, चेंज करते हैं। दैट्स वाई यहाँ पर आपको ऑप्शन डी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन ऑप्शन है एक्सप्लेनेटरी रिसर्च। तो यहाँ पर एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में भी researcher cause and effect relationship find out करते हैं between the variables. But explanatory research में जो भी ऑलरेडी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, बिकॉज एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में क्या होता है, ऑलरेडी रिसर्चर के पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, उस ऑलरेडी इंफॉर्मेशन जो अवेलेबल होती है उसी का यूज करते हैं रिसर्चर और कोई फिनोमेना को एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ पर रिसर्चर किसी भी वेरिएबल्स को मैनिपुलेट नहीं कर सकते हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन में हेराफेरी नहीं कर सकते हैं। जो इंफॉर्मेशन प्रेजेंट है उसको एज इट इज एक्सप्लेन कर कर क्या हो रहा है, क्या इफेक्ट हो रहा है, वाई टाइप ऑफ क्वेश्चंस का आंसर करते हैं। और इसमें एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में कोई भी वेरिएबल, वेरिएबल्स को मैनिपुलेट नहीं करते और ना ही चेंज करते हैं रिसर्चर। दैट्स वाई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A explanatory. Next.
An investor considering an investment in the ever-changing Mumbai housing market needs to understand what the current state of the market is, how it changes and when it changes. This research will come under. इस क्वेश्चन में हमें एक एग्जाम्पल गिवन है, हमें फाइंड आउट करना है कि ये एग्जाम्पल किस रिसर्च में फॉल करेगी। अब एग्जाम्पल में आपको गिवन है कि एक इन्वेस्टर है, उसको जो मुंबई हाउसिंग मार्केट जो कि हमेशा ये मार्केट बदलते रहता है, उसको इन्वेस्ट करना है मार्केट में, सो वो इस मार्केट को कैसे समझेगा। सो यहाँ पर आपको कुछ क्वेश्चन गिवन है, उसको ये ये क्वेश्चन समझना है। अब क्वेश्चन क्या है कि what the current state of the market, उस मार्केट की करंट करंट स्टेटस क्या है, देन हाउ इट चेंजेस, वो कैसे बदलते रहता है, एंड व्हेन इट चेंजेस, वो कब बदलते रहता है। सो, इन सारे क्वेश्चंस को यहाँ पर इन्वेस्टर को अंडरस्टैंड करना है। सो, वो कौन से रिसर्च का यूज करेगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हो आपको कुछ कुछ वर्ड आपको जो गिवन है वो आपके लिए की वर्ड्स है, जैसे what, how and when. So what, how and when, ये सारे टाइप ऑफ क्वेश्चंस का आंसर आप डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में करते हैं। तो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च वो रिसर्च होते हैं जिसमें व्हाट, हाउ, व्हेन, वेयर ये सारे टाइप का क्वेश्चंस को आंसर करते हो। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। और यहाँ पर जो इन्वेस्टर है जो उसको इन्वेस्ट करना है मुंबई हाउसिंग मार्केट्स में, तो वो इन सारे प्रॉब्लम्स को, इन सारे क्वेश्चंस को अंडरस्टैंड करने के लिए वो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का यूज करेगा। वेर एज एक्सप्लेनेटरी रिसर्च तो वाई टाइप ऑफ क्वेश्चंस को आंसर करती है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। Then option C fundamental research. Fundamental research में तो researcher new theories, new concept, new ideas को डेवलप करते हैं। यहाँ पर रिसर्चर कोई व्हाट, हाउ, व्हेन, वेयर ये सही सारे टाइप ऑफ क्वेश्चंस को आंसर नहीं करते। दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option A applied research. Applied research में रिसर्चर कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। सो अप्लाइड रिसर्च में भी रिसर्चर किसी हाउ, व्हेन, व्हाट, वेयर ये सारे टाइप ऑफ क्वेश्चंस को आंसर नहीं करते। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए भी करेक्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर जो इन्वेस्ट इन्वेस्टर है उसको इन्वेस्ट इन्वेस्ट करना है मुंबई हाउसिंग मार्केट में, सो उसको कुछ क्वेश्चंस को अंडरस्टैंड करना है। सो इस क्वेश्चंस को अंडरस्टैंड करने के लिए इन्वेस्टर डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का यूज करेगा। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B descriptive research. Next, explanatory research is also known as. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि एक्सप्लेनेटरी रिसर्च को और हम कौन से रिसर्च भी कहते हैं। अब एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में क्योंकि हम देखते हैं कि कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप क्या हो रहा है बिटवीन दी वेरिएबल, उसी तरीके से कॉजल रिसर्च और एक्सपेरिमेंटल रिसर्च ये दोनों भी रिसर्च में हम कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप देखते हैं between the independent variable and dependent variable. But experimental research में आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट कर सकते हो, चेंज कर सकते हो।
बट एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में आप किसी भी वेरिएबल को, ना ही इंडिपेंडेंट वेरिएबल को आप मैनिपुलेट कर सकते हो, ना ही चेंज कर सकते हो। दैट्स वाई आपका ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देन उसी तरीके से कॉजल रिसर्च, कॉजल रिसर्च जिसमें आप cause and effect relationship find out करते हो, इंडिपेंडेंट वेरिएबल का डिपेंडेंट वेरिएबल पर क्या कॉज एंड इफेक्ट हो रहा है। सो कॉजल रिसर्च में आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल को ना ही मैनिपुलेट करते हो ना ही चेंज कर सकते हो। और उसी तरीके से एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में भी आप कॉज एंड इफेक्ट देखते हो without changing the independent variable. That's why explanatory research is also known as causal research. तो आपको ये याद रखना है, एक्सप्लेनेटरी रिसर्च को कॉजल रिसर्च भी कहते हैं। सो यार आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A, causal research. So I hope the concept of explanatory and descriptive research is clear to everyone, and thank you for watching this video. See you tomorrow.